Welcome to SSC games. SSC games के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम जनरल अवेयरनेस का पार्ट 18 लेकर आए हैं। इससे पहले के पार्ट 17 तक के वीडियो हमने डाल रखे हैं, आप एक बार उन वीडियोस को देख लीजिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर भी कीजिएगा तथा चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए आज के पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है, ब्रिटिश वैज्ञानिक द्वारा बनाया गया दुनिया का सबसे पतला सोना जो थिनेस्ट गोल्ड है उसे क्या नाम दिया गया? नैनोसेड, अपाचे, अकुला, ध्रुव। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नैनोसेड। जो थिनेस्ट गोल्ड है दुनिया का जिसे कि ब्रिटिश वैज्ञानिक ने बनाया है उसका नाम नैनोसेड है। और जो ऑप्शन बी है अपाचे तथा ध्रुव, ये दोनों हेलीकॉप्टर्स के नाम हैं। जो ऑप्शन सी है अकुला, यह एक पनडुब्बी का नाम है। तो सोने का प्रतीक चिन्ह एयू होता है तथा सोने की प्रसिद्ध खान कोलार व हट्टी ये दोनों कर्नाटक में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन गौतम बुद्ध के समकालीन थे? भद्रबाहु, चंद्रगुप्त मौर्य, पार्श्वनाथ, महावीर स्वामी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Mahavir Swami. Mahavir Swami Jain धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर रहे थे तथा इनका जीवन काल गौतम बुद्ध के समकालीन था। जैन धर्म से एक क्वेश्चन ये बनता है कि इसके पहले तीर्थंकर कौन थे, तो उसका आंसर हो जाएगा ऋषभदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोकिया के वर्तमान सीईओ कौन है? अजय पाल सिंह बंगा, रामन लागुर्ता, राजीव सूरी, सेन वी. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Rajeev Suri. Rajeev Suri जो है नोकिया के वर्तमान सीईओ हैं। और नोकिया जो है फिनलैंड की कंपनी है जिसकी राजधानी हेलसिंकी है तथा फिनलैंड को हज़ार झीलों की भूमि कहा जाता है। ये प्रश्न अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि हज़ार झीलों की भूमि या हज़ार झीलों का देश किसे कहा जाता है, तो, तो इसका आंसर हो जाएगा फिनलैंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मिशन मंगल फिल्म के डायरेक्टर कौन है? मेघना गुलजार, जगन शक्ति, एस एस राजामौली, विकास बहल। तो उसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Jagan Shakti. Jagan Shakti mission Mangal film के डायरेक्टर हैं। जो ऑप्शन ए है मेघना गुलजार, ये झपाक मूवी के डायरेक्टर हैं। और जो एस एस राजामौली हैं ये प्रसिद्ध बाहुबली मूवी के डायरेक्टर रहे हैं। और विकास बहल जी सुपर थर्टी मूवी के डायरेक्टर रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, न्याय चक्र समाचार पत्र किससे संबंधित है? रमेश पोखरियाल, रामविलास पासवान, रविशंकर प्रसाद, पीयूष गोयल। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Ramvilas Paswan. Ramvilas Paswan ji के पुत्र चिराग पासवान के द्वारा यह संचालित होता है। तो यह न्याय चक्र समाचार पत्र रामविलास पासवान जी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? के सिवान, शाहरुख खान, जी सतीश रेड्डी, कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, K Sivan. K Sivan को एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और ये इसरो के चेयरमैन हैं और इसरो की स्थापना 1969 में हुई थी तथा इस इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है। एपीजे अब्दुल कलाम उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, पलानी मुरुगन मंदिर किस राज्य में स्थित है? केरल, तमिलनाडु, असम, महाराष्ट्र। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु। जी हाँ, तमिलनाडु में ये पलानी मुरुगन मंदिर स्थित है। और जो ऑप्शन सी है असम, यहाँ पे प्रसिद्ध कामाख्या मंदिर स्थित है। कामाख्या मंदिर असम के गुवाहाटी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेणुका जी बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? नर्मदा, भागीरथी, गिरी नदी, चेनाब नदी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गिरी नदी। अब रेणुका जी बांध परियोजना गिरी नदी पर स्थित है और जो गिरी नदी है यह यमुना की सहायक नदी है जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न है, पुस्तक अंधेरे से उजाले की ओर किसके द्वारा लिखित है? अरुण जेटली, अनुपम खेर, वेंकैया नायडू, पंकज कपूर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Arun Jaitley. तो ये पुस्तक अंधेरे से उजाले की ओर अरुण जेटली से संबंधित है। अगला प्रश्न है, द वेल बीइंग बजट किस देश द्वारा प्रस्तुत किया गया था? यानी कि ये सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? America, Australia, New Zealand, Italy. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, New Zealand. New Zealand के द्वारा सर्वप्रथम द वेल बीइंग बजट पेश किया गया था। द वेल बीइंग बजट का अर्थ कल्याणकारी बजट होता है। सबसे ज़्यादा बार बजट पेश करने वाले प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई थे। तो ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। अब आपके लिए आज का question, question of the day है, तुर्की की राजधानी का नाम क्या है? यानी टर्की की राजधानी का क्या नाम है? इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो ये था आज का हमारा वीडियो। आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, जिससे कि डेली हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। Thanks for watching.